हेलो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों अब हम यहाँ पे डिस्कशन करेंगे bank Nifty के बारे में। जैसे कि आप देखेंगे bank Nifty में भी हमें ट्रेडिंग डे लो का ब्रेकडाउन देखने को मिला है, लेकिन क्या यहाँ पे अपॉर्चुनिटी थी कि नहीं, इसका डिस्कशन करेंगे। मैं आपको प्रॉपर लॉजिक एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा। कहीं ना कहीं मार्केट ने ट्रेडिंग डे हाई का ब्रेकआउट भी देने के लिए कोशिश की है, क्या यहाँ पे अपॉर्चुनिटी थी कि नहीं, इसका भी हम डिस्कशन करेंगे, लॉजिक से समझेंगे। लेकिन इन सभी से बेहतर अपॉर्चुनिटी जो हमें मिली है वो मिली है निफ्टी 50 में। यहाँ पे काफी बेहतरीन ट्रेडिंग डे लो का मार्केट ने ब्रेकडाउन दिया है, ऊपर ट्रेडिंग डे हाई का भी ब्रेकआउट देने की कोशिश की है, लेकिन ऊपर एक रेजिस्टेंस जोन था। ये हम निफ्टी 50 वाली वीडियो में डिस्कस करेंगे। वहीं बात करें निफ्टी फाइनेंशियल सर्विसेज की, यहाँ पे कोई खास अपॉर्चुनिटी नहीं मिली है, कोई खास मोमेंटम नहीं मिला है। ट्रेडिंग डे लो का आप देखेंगे मार्केट ने ब्रेकडाउन देने की कोशिश की है, नीचे जाने की कोशिश की है, लेकिन कोई फॉलोअर बेहतरीन सी कैंडल नहीं बनी। हालांकि निफ्टी 50 में वो प्रॉब्लम नहीं थी, निफ्टी 50 में आपको एक मोमेंटम देखने को मिला, लेकिन फिर भी नीचे की तरफ कुछ इंपॉर्टेंट लेवल थे, जैसे 44,100 था, फिर 44,000 था। आइए इसे थोड़ा सा डिटेल में समझते हैं, जिससे कि आप लॉजिक को प्रॉपर समझ सके कि कहाँ पे आपको स्कैल्पिंग करनी चाहिए, कहाँ पे आपको स्कैल्पिंग की बजाय लॉन्ग पोजीशन बनानी चाहिए। अगर आप सिंपल सा देखेंगे, सिंपल सा समझने की कोशिश करेंगे, ट्रेडिंग डे लो का मार्केट ने ब्रेकडाउन दिया, मोमेंटम दिखाया। अगर सिंपल सिंपल सा डिस्कशन करें तो आपको एक मोमेंटम देखने को मिला, मार्केट ने बार बार पैटर्न बनाया, फिर से ब्रेकडाउन दिया, इस तरह के आप मोमेंटम कह सकते हैं। लेकिन इतना सिंपल नहीं था मार्केट। कैसे, अभी मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं। हम 5 मिनट के टाइम फ्रेम पे आएंगे, लेकिन पहले मैं आपको 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे लेके चलता हूं। यहाँ पे मैं कुछ चीजें दिखाने की कोशिश करूंगा, आपको कुछ समझ में आएगा कि नहीं अगर आप वीडियोस को पहले से देख रहे हैं। ये कौन सा लेवल है? रेजिस्टेंस, उससे पहले सपोर्ट, रेजिस्टेंस, वो फिर से resistance, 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 फिर से सपोर्ट, सपोर्ट, सपोर्ट और फिर से रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस। ठीक है, अगर आज की भी बात करें, आज भी रेजिस्टेंस दिखाया 44,100। कुछ याद आया? 44,100। आप कहेंगे इससे नीचे तो बहुत बेहतरीन मोमेंटम दिखाया, अपॉर्चुनिटी मिल सकती थी। देखो, मिले ना मिले वो मैटर नहीं करता है, मैटर करता है हमारा चीजों को समझना।
ठीक है, अगर किसी ने आंख बंद करके भी ट्रेड किया होगा, कुछ ना कुछ प्रॉफिट जरूर निकाल लिया होगा। लेकिन रूल क्या कहता है कि जब भी इंपॉर्टेंट लेवल आते हैं, यहाँ पे दो दो इंपॉर्टेंट लेवल है, 44,000 का एक और इंपॉर्टेंट लेवल है, सपोर्ट जोन है, दोनों के दोनों काफी बेहतरीन सपोर्ट जोन है। और अभी से नहीं, ऊपर का तो मैं आपको दिखा ही चुका हूं, नीचे का भी देखो, रेजिस्टेंस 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 ब्रेकआउट मिलके सपोर्ट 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 सपोर्ट। आज भी आप देखेंगे सपोर्ट ब्रेकडाउन मिलने के बाद रेजिस्टेंस। और ये नहीं कि आज ही इनका डिस्कशन किया गया है, पहले भी डिस्कशन किए जा चुके हैं इनके। लास्ट वाली वीडियो में भी आप जाके जाके देखेंगे, वहां पे भी डिस्कशन किए जा चुके हैं। तो फिर फिर से सवाल उठ जाता है, क्या आज के मार्केट में कोई अपॉर्चुनिटी थी भी कि नहीं? अगर इस तरीके से देखें तो अपॉर्चुनिटी, हालांकि किसी ने ट्रेड किया होगा प्रॉफिट जरूर बना होगा, लेकिन हमें चीजों को अवॉइड करना चाहिए। क्यों अवॉइड करना चाहिए वो अभी मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। अपॉर्चुनिटी थी लेकिन सिर्फ और सिर्फ स्कैल्पिंग की। जैसे कि अगर आप पहले ही कैंडल के मोमेंटम को समझेंगे, इस तरीके से आपको कैंडल दिखाई दे रही है, जो कि पहली कैंडल लगभग हर बार कंफ्यूज करने की कोशिश करती है और आज तो बहुत ज़्यादा कंफ्यूज किया है, मंथली एक्सपायरी भी थी तो मार्केट ने आपको कंफ्यूज करने की कोशिश की है, कहीं ना कहीं आपको सपोर्ट दिखाया है प्रीवियस डे लो पे, ध्यान से देखो, लेकिन क्लोजिंग कहां दे दी? प्रीवियस डे क्लोजिंग से ऊपर क्लोजिंग दे दी। यानी कि पहली कैंडल में मार्केट क्या ट्रैप करने की कोशिश कर रहा है? बायर्स को ट्रैप करने की कोशिश कर रहा है। यह दिखाने की कोशिश कर रहा है कि प्रीवियस डे लो पे मार्केट सपोर्ट ले चुका है और प्रीवियस डे क्लोजिंग से मार्केट ऊपर क्लोजिंग दे चुका है। इसका मतलब ये आपको ये दिखा रहा है कि बायर्स हावी होते हुए दिखाई दे रहे हैं। सिंपल सिंपल सा एक सिग्नल मार्केट इस तरीके से देने की कोशिश कर रहा है। लेकिन आप एनालिसिस वीडियो देखते भी हो, समझते भी हो, हम इस बात को मान लेते, हम इस बात को मान लेते अगर मार्केट इस कैंडल से ऊपर मोमेंटम दिखा देता। लेकिन हुआ क्या, मार्केट ने फिर से एक नेगेटिव कैंडल बनाई, अगली भी नेगेटिव कैंडल बनाई और इस कैंडल ने प्रीवियस डे लो का ब्रेकडाउन दिया। और ये कैंडल कहां जाके क्लोज हुई है? अब आप यहां पे सोचेंगे, एकदम से आपके मन में आएगा कि ये तो बहुत बेहतरीन सेटअप बन रहा है प्रीवियस डे लो के ब्रेकडाउन वाला, इसके अकॉर्डिंग पोजीशन ले लेते हैं मार्केट में। लेकिन फिर से वही बात, फिर से मैं यहां पे लिख देता हूं 44,100 और 44,000, ये वाली कहां सपोर्ट ले रही है, कौन सी लाइन है ये 44,100। और इसलिए मैं आपको पहले 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे लेके गया था समझाने के लिए कि 44,100 और 44,000 हमारे लिए कितने ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
अगली कैंडल को देखो भाई, मार्केट यहीं पे सपोर्ट लेके चला गया 44,000 पर और एकदम से बायर्स एक्टिव हो गए। तो सोचो, जो एनालिसिस वीडियोस को ध्यान से नहीं देखता या सीखने की कोशिश नहीं करता, इसलिए मैं आपको हमेशा कहता हूं रटने की कोशिश मत करो, मार्केट को समझने की कोशिश करो। अगर इसके बाद एक फॉलोअर कैंडल आ जाती, मार्केट एक मोमेंटम दिखा देता, तो हम एक स्कैल्पिंग कर सकते थे 44,000 तक की। जैसे मार्केट ने यहाँ पे क्लोजिंग दी, आपको ये दिखा दिया कि 44,100 का ब्रेकडाउन दे दिया और एक स्टॉप लॉस लगाने का एक तरीका भी बता दिया और कहीं ना कहीं रिजेक्शन मार्केट लेके आया है प्रीवियस डे लो पे। यानी कि यहाँ पे स्कैल्पिंग करने के लिए हमारे पास लॉजिक है, रीजन है और मार्केट ने आपको मोमेंटम भी दिया है 44,000 तक का। समझेंगे? देखो मैं फिर से समझा रहा हूं, अगर इन सारी चीजों को हटा दिया जाए तो सिंपल सिंपल सी अपॉर्चुनिटी बन रही है। मार्केट ने एक मोमेंटम दिखाया है। अगर किसी ने नेगेटिव साइड पोजीशन बनाने की कोशिश की होगी तो उसने मोमेंटम को पकड़ा है, सीधे सीधे मार्केट ने आपको मोमेंटम दिखाया है। लेकिन फिर से वही सवाल उठता है, ऐसा हर बार नहीं होगा, इसलिए चीज़ों को समझना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। कहाँ पे हमें अपनी ट्रेड को अवॉइड करना है या कहाँ पे हमें ट्रेड बनानी है, कहाँ पे हमें स्कैल्पिंग करनी है, कहाँ पे हमें लॉन्ग पोजीशन बनानी है, ये सारी चीज़ें जितनी मतलब लर्निंग पे फोकस करोगे उतना ज़्यादा बेहतर रहेगा। दोस्तों कंटेंट अगर पसंद आ रहा है वीडियो को लाइक करे बिना बिल्कुल भी मत जाना, कमेंट करके बताना कि लॉजिक समझ में आ रही है कि नहीं। अब फिर से देखो, फिर से मार्केट ने अब इस बॉक्स के अंदर मार्केट बंद हो गया, लेकिन हमें पता है 44,100 और 44,000 हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट लेवल है। या तो मार्केट इनका ब्रेकडाउन देके मोमेंटम दिखाए या फिर मार्केट इनका ब्रेकआउट देके चले। और इसके बाद तो हुआ क्या, ध्यान से अगर आप देखेंगे, जैसे ही आपको यहाँ पे इसका ब्रेकडाउन मिला है, मार्केट इसका ब्रेकआउट दे नहीं पाया। 44,100 पे मार्केट बार बार रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करता रहा। नीचे इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन था 44,000, इस वाली कैंडल ने ब्रेकडाउन देने की कोशिश की है, लेकिन इसके बाद एक फॉलोअर कैंडल नहीं आई। अगर इसके बाद एक फॉलोअर कैंडल आ जाती तो यहां से कंफर्म हो जाता कि मार्केट 44,000 का ब्रेकडाउन दे चुका है। अचानक से मार्केट ने फिर मोमेंटम दिखाया, फिर से इसी रेंज में मार्केट एंटर होता हुआ दिखाई दे रहा है और क्लोजिंग भी इसी रेंज में दे दी है। तो यहां से आप क्या समझे, अगर इन सारी चीजों को मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, अगर इन सारी चीजों को हटा दिया जाए, ना इस पे ध्यान दिया जाए ना इस पे ध्यान दिया जाए, मार्केट ने ब्रेकडाउन दिया है, एक मोमेंटम दिखाया है, काफी बेहतरीन प्रॉफिट बनाया है, लेकिन रूल हमें ये नहीं कहता है। रूल हमें ये कहता है क्योंकि हर बार ऐसा नहीं होगा, इसीलिए इंपॉर्टेंट लेवल की रेस्पेक्ट करना जरूरी है। हमें आइडिया होना चाहिए कि कहाँ पे लॉन्ग पोजीशन बनानी है, कहाँ पे छोटी-छोटी स्कैल्पिंग करनी है, कहाँ पे कम क्वांटिटी में काम करना है, कहाँ पे ज़्यादा क्वांटिटी में काम करना है। आज का मार्केट ज़्यादा क्वांटिटी में काम करने का नहीं था, पहली चीज़।
दूसरी चीज, लॉन्ग पोजीशन बनाने का नहीं था। अगर किसी ने बनाई होगी प्रॉफिट जरूर हुआ होगा, क्योंकि मार्केट ने उसी की डायरेक्शन में मोमेंटम दिया है, लेकिन तरीका सही नहीं है। समझ में आ गया? आइए अब कल की तैयारी करते हैं थोड़ी सी कल के अकॉर्डिंग। देखो दोस्तों, अगर कंटेंट पसंद आ रहा है वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और कमेंट करके बताना एनालिसिस कैसे लग रहे हैं। इसे मैं थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ, ये तो चीज़ समझ में आ गई, पीछे से मैंने आपको समझा दिया 44,100 और 44,000, कुछ प्रॉब्लम तो नहीं है दोस्तों। रक्षाबंधन की आप सभी को शुभकामनाएं, और रक्षाबंधन की खुशी में जो 30% का ऑफ दिया गया था उसके लिए एक ही दिन बचा है। अगर आप अपनी लर्निंग को स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं, कुछ बेहतर लर्निंग करना चाहते हैं, तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा, आप जाके ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर नहीं तो सीधे प्ले स्टोर पे भी जाएंगे, आप चैनल का नाम डालेंगे, वहां से भी आपको एप्लीकेशन मिल जाएगी। आइए अब हम यहाँ पे समझते हैं चीज़ों को। अब हम यहाँ से फिर से ड्रॉ कर लेते हैं। अब ये 44,100 कितना इंपॉर्टेंट है, आज बाय मार्केट बार बार रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर रहा था, ये हमने ड्रॉ कर लिया। दूसरा हम इसके नीचे ये भी ड्रॉ करेंगे 44,000। तीसरा हम ये भी ड्रॉ करेंगे, ये क्या होगा हमारे लिए प्रीवियस डे लो। चौथा हम ये ड्रॉ करेंगे, ये क्या होगा Previous Day High. ठीक है, इतनी चीजें हमने ड्रॉ कर ली। अगर मार्केट फ्लैट ओपन होके पॉजिटिव मोमेंटम दिखाता है तो इसका मतलब मार्केट को 44,100 का ब्रेकआउट देने दो, प्राइस ऊपर सस्टेन करने दो, तो उस सिचुएशन पे हमारे लिए रेजिस्टेंस बनेगा Previous Day High. अगर मार्केट इसका ब्रेकआउट देके चलता है, मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि पोजीशन आपको आगे नहीं बनानी चाहिए। क्यों नहीं बनानी चाहिए? क्योंकि एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस हमारे लिए ये भी है 44,500 के अराउंड, क्योंकि हमने इसका काफ़ी दिनों से डिस्कशन किया है कि यहाँ पे हमने 23 की भी डे क्लोजिंग देखी थी और डे हाई भी था। अगर यहाँ पे लिखे 23 का डे हाई भी था और 23 की डे क्लोजिंग भी थी। यहाँ पे आप देखेंगे 24 का डे लो था और 24 की डे क्लोजिंग भी थी, और आप देखेंगे यहाँ पे 28 का डे क्लोजिंग थी, डे हाई भी इसी के आसपास है। यहाँ पे आप देखेंगे 29 का, 29 की भी डे क्लोजिंग थी और डे हाई डे लो भी इसी के आसपास है। यहाँ पे आपको ये चीजें दिखाई दे रही है, यानी कि मार्केट ने जब जब मार्केट इससे पास हुआ है, मार्केट ने इसकी लेवल की रेस्पेक्ट की है, तो बेहतर ये रहेगा अगर मार्केट Previous Day High और इसके बीच टाइम स्पेंड करके ब्रेकआउट दे दे तो हम आगे कुछ सोच सकते हैं, या फिर अगर सीधे भी ब्रेकआउट दे रहे एक बार रीटेस्ट करके बेहतरीन सा प्राइस एक्शन बना दे, तब हम आगे की सोच सकते हैं, नहीं तो उससे ज्यादा हम आगे की नहीं सोचेंगे। क्लियर हो गया। वहीं पे अगर मार्केट फ्लैट ओपन हो गया, आपको नेगेटिव मोमेंटम दिखाता है, इस सिचुएशन पे क्या कर सकते हैं? अगर मार्केट फ्लैट ओपन होकर आपको नेगेटिव मोमेंटम दिखा रहा है तो खुद सोचो ना तो स्कैल्पिंग का मौका मार्केट दे रहा है, ना ही पोजीशन बनाने का मौका दे रहा है। क्यों? क्योंकि अगर यहाँ पे फ्लैट ओपन होकर मार्केट आपको एक नेगेटिव मोमेंटम दिखा रहा है, नीचे सपोर्ट हो गया 44,000 का। अगर मार्केट ने इसका भी ब्रेकडाउन दे दिया, नीचे एक और सपोर्ट हो गया प्रीवियस डे लो का। यानी कि हम यहां से क्या सीख रहे हैं, अगर मार्केट प्रीवियस डे लो का ब्रेकडाउन देगा तभी हम यहां पे काम कर सकते हैं या नेगेटिव साइड पोजीशन बनाने के बारे में सोच सकते हैं, उससे पहले नहीं सोचेंगे। अगर कोई नहीं जानता प्रीवियस डे लो का ब्रेकडाउन क्या है, मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि फिलहाल 30% का ऑफ चल रहा है। आप जाके इन सारी चीजों को समझ सकते हैं, proper entry, stop loss, target, सारी चीजें आपको समझाई गई है। तो यहाँ पे ये सिचुएशन आपको दिखाई दे रही है, मार्केट अगर इसका ब्रेकडाउन देके चल सकता है तभी हम इस पे काम करेंगे, नहीं तो हम काम नहीं करेंगे। अगला डिस्कशन करते हैं, अगर मार्केट आपको गैप अप ओपनिंग देने की कोशिश करता है, अब ये गैप अप ओपनिंग कहीं ना कहीं 44,200 के अराउंड अगर देने की कोशिश करता है और वहां पे मार्केट थोड़ा बहुत ऊपर या नीचे हो सकता है, अगर मार्केट ब्रेकआउट देके चलता है तब भी ऊपर की तरफ हमारे लिए रेजिस्टेंस है और यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग करेंगे। सेम वही चीजें काम करेगी। मार्केट अगर टाइम स्पेंड करके ब्रेकआउट देता है तो आगे सोचेंगे, या फिर सीधा ही ब्रेकआउट दे देता है तो एक रिटेस्ट करता है, प्राइस एक्शन बनाता है, तभी हम सोचेंगे। वहीं पे अगर मार्केट यहां से वापस आने लगा तो सेलिंग साइड जब तक प्रीवियस डे लो से नीचे नहीं आता तब तक कोई खास अपॉर्चुनिटी मार्केट में नहीं दिखाई दे रही है। आपको इस चीज का ध्यान रख के चलना है। वहीं पे अगर मार्केट आपको गैप डाउन ओपनिंग दे दे, उस सिनेरियो पे आप क्या कर सकते हैं, गैप डाउन ओपनिंग के सिनेरियो पे आप पूरा फोकस रखेंगे प्रीवियस डे लो पे। अगर मार्केट ने इसका ब्रेकडाउन देके नीचे चलना शुरू कर दिया तो आप नीचे के अकॉर्डिंग काम करेंगे या पोजीशन लेके चलेंगे। लेकिन अगर मार्केट यहाँ पे सपोर्ट लेके ऊपर चलने लगा तो जब तक 44,100 से ऊपर नहीं निकलता तब तक मार्केट के बारे में मत सोचना। यहाँ कितना भी घूमता रहे साइडवेज मोमेंटम में जा सकता है, तो इस बीच मार्केट को गलती से भी मत छेड़ देना, चाहे ऊपर के लिए चाहे नीचे के लिए। क्लियर हो गई दोस्तों? मैं आपको लास्ट में फिर से बताना चाहता हूँ, 30% का ऑफ चल रहा है, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट करके मुझे बताना कि आपको एनालिसिस कैसे लग रहा है, आपके कितने हेल्पफुल है। नए हो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस करना, जिससे आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सकेंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ। Thank you.